हेलो एवरीवन, आज हम यूज़ करेंगे बाजरे का। मैंने लास्ट विंटर्स में आपको बाजरे के लड्डू बताए थे, आज मैं आपको बाजरे की रोटी बताऊंगी। सर्दियों में बाजरा ना खाया तो क्या खाया। आज मैं आपको बाजरे की सब्जियों वाली मूली गाजर की स्टफ़ रोटी बनाऊंगी। सर्दियों में बहुत सब्जियां आती हैं, मूली, गाजर, गोभी, मेथी, हरा प्याज, हरा लहसुन, आपका जो मन चाहे आप डाल सकते हो। और ये रोटी बनाना भी इजी है, Biggners भी इसको बहुत इजीली बना सकते हैं और ये बनाने में बहुत टेस्टी भी है और हेल्दी भी। बाजरा मोटा अनाज है, बाजरा पर्ल मिलेट। बाजरा जो है मेनली सर्दियों में खाया जाता है क्योंकि इसकी तासीर जो है गर्म होती है। बाजरे में जो है फाइबर बहुत होता है, यह हमें कॉन्स्टिपेशन और वेट लॉस में काफ़ी हेल्प करता है। यह हमारे हार्ट के लिए भी अच्छा है क्योंकि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड है और पोटेशियम है और ये हमारे ब्लड प्रेशर को भी नॉर्मल रखता है। डायबिटीज़ पेशेंट भी इसे कंज्यूम कर सकते हैं, ये हमारे इंसुलिन को बहुत जल्दी स्पाइक नहीं कर सकता। चलो किचन में चलते हैं और इसको बनाना शुरू करते हैं। मैं ये बाजरे का परांठा या रोटी ब्रेकफास्ट में बना रही हूँ। मैंने दो कप बाजरे का यूज़ करा है, इससे मेरी आठ या नौ रोटी आराम से बन गई थी। ये देखो कितने कम आटे में हम कितनी सारी वेजिटेबल्स डाल के और इतनी अच्छी रोटी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर मूली गाजर यूज़ कर रही हूँ और मूली के पत्तों का भी यूज़ करूँ।
जब हम
मूली बिना पत्तों के यूज़ करते हैं तो वो हमें गैस बनाती है। जब हम मूली को प, मूली को पत्तों के साथ यूज़ करते हैं तो इससे कोई भी गैस की प्रॉब्लम नहीं होती। मूली के आजकल पत्ते बहुत अच्छे आ रहे हैं, कच्चे कच्चे आ रहे हैं। मैंने मूली के पत्ते तोड़ के उनको बारीक बारीक काट लिया था। मैंने एक गाजर यूज़ करी है और एक मूली यूज़ करी है। और ग्रेटर की जो ये बड़ी वाली साइड होती है मैं उसको यूज़ कर रही हूँ। इससे क्या है, थोड़ा मोटा मोटा ग्रेट होता है, वो रोटी में ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हम इसका डो रेडी करेंगे। डो रेडी करने के लिए आटे में मैंने मिक्स करी है गाजर, मूली, मूली के पत्ते। आप चाहो तो इस टाइम में मेथी भी ऐड कर सकते हो, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। मेथी से जो है रोटी में करारापन आ जाता है। फिर मैंने इसमें ऐड करा है नमक, मिर्च, भुना हुआ जीरा, अनारदाना और जो मसाले आप इसमें ऐड करना चाहो वो कर सकते हो। और इसमें ऐड करेंगे इसको रोटी को सॉफ्ट बनाने के लिए मैंने दो चम्मच दही का और एक चम्मच देसी घी का यूज़ करा है। इसको हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि जो मूली है वो भी अपना पानी छोड़ेगी। और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो लगा लेंगे। हमें इसका डो ढीला नहीं लगाना, सही लगाना है क्योंकि डो लगने के बाद भी थोड़ी देर अगर ये पड़ा रहा तो ये मूली पानी छोड़ेगी तो डो हमारा ढीला हो जाएगा, इसलिए हमें इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं मिलाना। मैं यहाँ पर थोड़ा गर्म पानी का यूज़ कर रही हूँ, ठंडा पानी यूज़ नहीं करना डो बनाने के लिए। जब हमारा डो इकट्ठा हो जाएगा, ये देखो मैं कैसे हथेली से इसको गूंद रही हूँ। हमें हथेली की हेल्प से इसको ज़्यादा अच्छे से गूंदना है। हम इसको अच्छे से गूंदेंगे तो जितना ये सॉफ्ट बनेगा। और आटा गूंदने के बाद इसको रेस्ट कराने की नीड नहीं है, आप तभी के तभी बना सकते हो। मैं इस रोटी को सर्व करूँगी मक्खन के साथ। मैंने घर का ताज़ा मक्खन निकाल लिया था।
जो ये बाजरे की रोटी है बिना घी के अधूरी है, बिना घी मक्खन के। हमारे यहाँ तो हर सर्दी बाजरे और मक्की का आटा मेरी सिस्टर के घर से आ जाता है, वो अपना पिसवाते हैं, वो बिल्कुल प्योर होता है और टेस्ट में बहुत अच्छा होता है। मेरे घर में तो मेरे बच्चे भी बहुत खुश होके खा लेते हैं दोनों बाजरे। हमारे तो मैक्सिमम सर्दियों में बनती ही बाजरे और मक्के की रोटी है। रोटी बनाने के लिए मैं ये वाले पॉलीथीन्स का यूज़ कर रही हूँ। आप इस टाइम में फॉयल पेपर भी यूज़ कर सकते हो। आप पॉलीथीन्स या फॉयल पेपर को अच्छे से ग्रीस कर लो, फिर अपना पेड़ा लेके फिर उसको दूसरा पॉलीथीन उसके ऊपर ढक दो, फिर चकले को उल्टा करके इसको प्रेस कर दो। इससे जो है आपकी रोटी बहुत अच्छी बन जाएगी। फिर तवा हमने रख दिया था, गरम हो चुका है, उसको ग्रीस करेंगे। ग्रीस करने के बाद हम अब अपनी चपाती को इस पर डाल देंगे। डालने के बाद हम इसको अच्छे से सेकेंगे घी लगा के। रोटी सेकने में ज़्यादा जल्दी नहीं करनी, इसको सेकने में टाइम लगता है। इसको हम दोनों तरफ से अलट पलट करके सेक लेंगे। अगर आप चाहो तो इसको बिना घी के भी सिंपल रोटी भी सेक सकते हो और घी लगा के इसका परांठा भी बना सकते हो। जिसको घी नहीं लगाना ऊपर तो मत लगाए, दोनों तरफ अच्छे से सेकना है, टाइम लगेगा इसको सेकने में, पर रोटी हमारी बहुत टेस्टी बनती है। ये देखो मेरा कितना अच्छा दोनों तरफ से परांठा सिक गया है। अगर आपको रोटी हाथ में लेकर तवे पे डालने से दिक्कत हो तो आप इस तरह पॉलीथीन में रख के चकले से प्रेस करके फिर डायरेक्ट पॉलीथीन को उठा के भी आप चकले पे डाल सकते हो। इससे आपकी रोटी और इजीली डल जाएगी और बन जाएगी, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। मुझे भी डायरेक्ट हाथ से बनानी नहीं आती, मैं बिना सब्जी के भी बनाऊँ या सब्जियों वाली बनाऊँ तो मैं ऐसे पॉलीथीन से ही बनाती हूँ और मेरी रोटी बहुत अच्छी बन जाती है। मैंने इस रोटी को सर्व करा था आम के अचार के साथ और घर के गाय के मक्खन के साथ। ये बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट था और ये रोटी बनी भी बहुत सॉफ्ट थी। आप भी इस विंटर्स बाजरे की रोटी ज़रूर बनाना। मैं बाजरे की खिचड़ी की रेसिपी भी दूंगी। अगर आपको मेरी बाजरे के लड्डू की रेसिपी देखनी हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए, बाय। वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना।